शिव तत्व एक विमर्ष लेखक स्वामी संबीत सोंगिरी शिव के साथ ही उनका बाहन श्वेत धवल विर्षब उनकी शक्ति पार्वती उनके पुत्र कार्तिकिय शडानन छे मुखबाले एवं गजानन तथा इन तीनों के बाहन सिंग मोर एवं मुशक मन पटल पर उभरते हैं साधनतर सिंग से ब्रिषब को भय होता है सर्व को मोर से भय है चुहा सर्व का भोजन है शिव का भाल नेत्र अगनी रूप है दाहिना नेत्र सोर्य है एवं बायम नेत्र चंद्रमा है शिव के कंठ में विश है, शिव का बाया अर्दभाग गौरी रूप है और वे कामदेब का दहन करने वाले भी है और आस्चर यह है कि वे विश्णों के मोहिनी रूप पर आसकत भी हो जाते है शश्मान में क्लीरा करने वाले भूत प्रितगनों के साथ रहने वाले कपालों की माला पहने हुए दिगंबर शिव अपने भ्रोव विक्षेप से देवताओं को समस्त एश्वर प्रदान करते है शिव के रूप में पहनावे में, चर्चया में, ब्यवार में, परिवार में अनेक बिरोधी तत्व देखने में आते हैं और वे सभी तत्व एक सम्रस में रहते हैं क्योंकि शिव स्वैंग सम्रस मुर्ती है वे अखंड अद्वैत स्वरूप होते हुए समस्त द्वैत को द्वितिया के चंद्र रूप में अपनी जटाओं में धारन किये रहते हैं वे द्वंदातीत होकर सभी द्वंदों को अपनाते हैं शिव की अनन्त करुणा में सभी विरोध, सभी विशमताय, आस्रय पाकर, समरस्ता की ओर अग्रसर होती है शिव के बिभिन रूप एवंग शिव लिलाई भी, रोचक, रहसमई, गुड तथा आस्रमई है एवंग शिव तत्त को शिव महिमा को प्रकट करती है शिव स्वरुपत परम ब्रम है, बे नित, शुद, बुद्ध, मुक्द है वे देशकाल वस्तु परिछेद से रहित है उनमें सजातिय, बेजातिय, स्वगेत भेत नहीं है मानरुक के उपनिशद में शिव का उंकार रूप से प्रतिवादन है इस उपनिशद के सात्वे मंत्र में कहा गया है वो उंकार ना अंतः प्रग्य है, ना बही प्रग्य है, ना उभेत प्रग्य है ना प्रग्यान कि धन है, ना प्रग्य है, ना आप्रग्य है वो अद्रिष्ट हैं, आव्यभार हैं, आग्राज्य हैं, आलक्षन हैं, आचिंत्य हैं, आव्यप्य पदेश्य हैं, एकात्म प्रत्त सार हैं, प्रपंचो प्रशम हैं, शांत हैं, शिव हैं, आद्वाइत हैं, तूरिय हैं, आत्मा हैं, उसको अनुवो कर लेना चाहिए निर्गून निराकार निश्क्रिय शेव ही अपनी आचिंत आ निर्वचनिय शक्ती का प्रयोग करके सगून निराकार एवं सगून साकार बनते हैं वे ही जीव जगत रूप से प्रतिभाशित होते हैं अपनी शक्ती का प्रयोग करते हुए वे इश्वर कहलाते हैं वे जगत की स्रिष्टी, स्थिती, लय करते हुए क्रमश ब्रंभा, विश्नु एवं महेश कहे जाते हैं इन तीन कृत्तों के अलावा उनके दो कृत्ते और हैं निग्रह करना अर्थात जीव को अज्यान अवस्था में बांद कर रखना अनुग्रह करना अर्थात जीव को स्वरुब बोध मुक्ति की ओर ले जाना ये दो कृत्त करते हुए वे क्रमश इश्वर एवं सदाशिप कहे जाते हैं बेद में स्रिष्टी स्थिती लय निग्रह अनुग्रह इन पंच कृत्तों को करने वाले शिव रुपो को क्रमश सद्योजात बाम देब अगोर तत्पुरुष और इशान कहा गया है जिस ज्ञान को लेकर शिव पंच कृत्त करते हैं उनको वेद कहते हैं वेद परमेश्वर का विवर्थ है वेद अनन्त अनादी सनातन एवं आप औरुषय है शिव ने बेद को प्रकट किया और वेद ही शिव स्वरुक के निर्धारन में परम प्रमान है वेद में धर्म एवं बंब तत्व का प्रतिपादन है जिस विधान को लेकर परम ब्रम शिव स्पंदित होते हैं पंच कृत्त करते हैं उसे धर्म कहते हैं शिव का बाहन नंदिश्वर ब्रिशब धर्म है धर्मो ब्रिशः यह अखिल स्रिष्टी प्रकट होती है और अपनी अवधी पोन होने पर महाप्रलय में लीन हो जाती है स्रिष्टी और महाप्रलय का यह क्रम अनादिकाल से चला आ रहा है महाप्रलय की स्थिती में उस शिव की त्री गुणात्मिका शक्ती के तीनों गुन, सत्व गुन, रजो गुन, तमो गुन साम्मे अवस्था में रहते हैं माप्रलय की अवदी पोन होने पर जब वो परमेश्वर स्रिष्टी उन्मुख होता है तो त्री गुनों में विक्षोब उत्पन्न होता है तम विशुद सत्व गुणबाली प्रकीती सेयुक्त इश्वर चैतन एवं मलिन सत्व गुणबाली प्रकीती सेयुक्त प्राग्य नामक आ संख जीब प्रकट होते हैं तमोगुन प्रधान प्रकिती से पंच तनमात्राएं, शब्द तनमात्रा, स्पर्ष तनमात्रा, रूप तनमात्रा, रस तनमात्रा, गंध तनमात्रा प्रकट होती है। इन तनमात्राओं अर्थत शुक्ष्म पंच महभूतों से तपे हुए स्वर्ण के समान देदिप्यमान अंडाकार शुक्ष्म ब्रम्भांड की उत्पत्ति होती है। इस शुक्ष्म ब्रम्भांड में ही असंख जीवों की औव्यक्त वास्नाओं से युक्त हिरन गर्भ अर्थत ब्रम्भा की एक साथ ही विद्दुत प्रभा की तरह अभिव्यक्ति होती है। इसी को मनुस्मृति में बताया गया है तदंडम भवद हैमम सहस्रांग्षू समप्रभम तस्मीन जर्ग्य स्वैंग ब्रम्भा सर्वलोक पिता महा। वे परम्ब्रम्भ ही उपासकों परक्रिपा करने के लिए ब्रम्भा, विष्णू, महेश, स्वरसती, लक्ष्मी, दुर्गा, आदी, सगन रूपों में अपने आपको प्रकट करते हैं। एवंग नाना प्रकार की लीलाई भी करते हैं। लैकर्ता महेश की पूजा, त्रीनित्रधारी चन्रशेखर, जटाजोटधारी गंगाधर, कपाल माला, नाग भूशन, त्रिशूल, डमरुधर के रूप में की जाती है। ये ही नटराज, मृत्तुन जय, अर्ध, नारिश्वर, आदी रूपों में पूजित हैं। किन्तु लिंगा कृती रूप में की गई इनकी पूजा को स्रश्ट कहा गया है। लिंग के आधार को जलहरी कहा जाता है, ये ब्रह्म शक्ती का प्रतीक है। कहीं कहीं मंदिरों में इस शक्ती पीट के नीचे विश्णो पीट एवं उसके नीचे ब्रह्म पीट की स्थापना की जाती है। भगवान का बाहन नंदी है और वो धर्म का प्रतीक है। भगवती सती दक्ष कन्या के पती रूप से शिव ने दक्ष यग्य धन्स की लीला की एवं पार्वती पती रूप में शिव गनेश एवं कार्तिकिय के जनक बने। एवं बिविद लीलाई की आज भी उपासकों के समक्ष प्रभू की लीलाई प्रकट होती है। वो परम्रम्भ शिव ही जिब बना है एवं वही जगत बना है अतशिव आत्मा रूप से भी उपासे है उस शिव की अभिवेक्ती अश्ट मूर्तियों के रूप में हुई यथा पृत्वी, जल, अगनी, वायू, आकाश, सुर्य, चन्रमा एवं आत्मा इन आठों रूपों में शिव को क्रमश, शर्व, भव, रुद्र, उग्र, भीम, इशान, महादेब एवं जजमान नाम से जाना जाता है शाम्भवी महादेब, शाम्भवी माया से पार जाने के लिए अश्ट मूर्ति उपासना सरवादिक उप्युक्त है परंब्रंभ शिव ने सनक, सननन्दन, सनातन एवं सनत कुमार को प्रभुदित करने के लिए बट विरिक्ष के नीचे अवस्थित हो दक्षिना मूर्ति रूप में उन्हें चिन मुद्रा दिखाई थी यह शिव का गुरु रूप है आदी गुरु दक्षिना मूर्ति ही शिव गुरु इश्वर गुरु एवं आत्मा को धारन करने वाले अखंड चैतन है जैसे शिव शक्ती का अभेद है वैसे ही हर हरी का अभेद है अग्य लोग ही शिव एवं विश्नु में भेद करते हैं शिव आशुतोष है, भोले नाथ है, ओढर दानी हैं इनकी उपासना सू कर है अंजली भरजल वन के साधारन फूलों से ही ये संतुष्ट हो जाते हैं विल्व पत्र, अर्क, आकड़ा, एवं धुतरे के पुष्प इने विशेश प्रिय है शिव की उपासना में अविशेक का विशेश महत्व है इसे रुद्राष्टा, ध्याई, शतरुद्री, शिव, अतर्व, शिर्ष, कैवल उपनीशद, आदी मंत्रों के उच्चारन पूर्बक, जल, फलो का रस, पंचामृत, आदी की धारा को शिवलिंग पर डालते हुए संपन्न किया जाता है प्रतेक उपास देवता के सम्मन में गीता, हृदय, क्रबच, सहस्र नाम और स्त्रोत्र ये पाँच प्रकार का साहित है कवच देवता का शरीर, गीता, शिरोभाग, हृदय देवता का हृदय, सरस्र नाम, मुख एवं बिविद स्त्रोत्र देवता के चरन माने जाते हैं इन पंचांगों को अपनाने से उपासना तेजस्वी हो जाती है मंत्र जप एवं ध्यान भी उपासना की पूर्णता के लिए आवशक है विदीबत की गई उपासना सद्ध फलदाईनी होती है निशकाम भाव से की गई उपासना से उपासक कैवल मुक्ति पाने का अधिकारी बन जाता है हर हर महादेव